दूस्तो इस तरह चक्रव्यू में फसकर वीरगती को प्राप्त हो गए थे वीरभिमन्यू दूस्तो अरजुन और सुभद्या की पुत्र वीरभिमन्यू की बारे में सभी जानते हैं कि वे कि इस तरह चक्रव्यू में फसकर वीरगती को प्राप्त हो गए थे तो आए इस कहां भारत युद्ष्ट्र को बंदख बनाने के लिए चक्रवू का निर्मान कर दिया की चारों पांडव भाय और चिंता से घिर गए क्योंकि इपांडवू को कि पांडवों की हार ऐसे मैं अभिमान्यू ने युदिष्ट्री से कहा कि मैं चक्रुव भेदिना जानता हूँ परंतु उसे पहार निकला रही ऐसे मैं सभी पांडवों ने रिन्य किया कि अभिमान्यू चक्रुव भेदेगा और उसके पीछे पीछे हंबे चक्रुव में प्रवेश करके उसकी रक्षा करेंगे और इसे बहार निकार लेंगे प्रारंवे में यही सोचा गया था कि अभिमान्यू व्यू को तोड़ेगा और उसके साथ अन्य योध्या भी पीछे से चक्रिवू में अंदर घुस जाएंगे लेकिन जैसे ही अभिमन्यू घुसा और व्यू फिर से बदला और पहली कतार पहले से जादा मजबूत हो गई तो पीछे के योध्या भीम सत्य की नकुल सहदेव कोई अंदर घुस नहीं पाए योध्य में शामिल योध्या उन अभिमन्यू के स्तर के धनुर्दर दो चार ही थे यानि थोड़े ही समय में अभिमन्यू चक्रिवू के अंदर अंदर घुसता चला गया लेकिन अकेला नितांत अकेला उनके बिछे कोई नहीं था सभी प्रयास कर रहे थे तब जैद्रत ने आकर मोर्चा संभाला और पांडवों के चक्रिवू में जाने से रोक दिया जैसे जैसे अभिमन्यू चक्रिवू के अंदर जाता गया वैसे वैसे वहां खड़े युद्धाव का घनत और युद्धाव का कौशल उन्हें और बड़ा होता गया क्योंकि वे सभी युद्धा युद्ध नहीं कर रहे थे बस खड़े थे जबकि अभिमन्यू युद्ध करता हुआ अंदर पहुँच रहा था वे जहां युद्ध और व्युद्ध रचना तोड़ने के कारण मांसिक और शारीक रूप से ठक गए थे वही कौरब पक्ष के युद्धा तरो ताजा थे ऐसे मैं अभिमन्यू के पास चक्रिवू में निकलने का ज्ञान होता तो भी बच जाते या उनके पीछे अने युद्धा भी उनका साथ देने की लाते तो भी वो बच जाते लेकिन थकान के कारण वैदिक जोश और होस ते लड़ नहीं पाए चक्रिवू में प्रवेश करने के बाद हमें मन्यों नंग, कुछ अर्टा पूर्वक चक्रिवू के छे चरण भेद दिये और इस दौरान अभिमन्यू द्वारा दुर्योधन के पुत्र लच्मन का वदि किया गया अपने पुत्रों को मुरते देखे दुर्योधन के क्रोध के कोई सीमा नहीं रही तब कौर्वर ने युद्धे के सारे नियाद रहें